नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका फिर से एक नई वीडियो में। दोस्तों आज मैं बहुत बड़ी बात कहने जा रहा हूँ। बड़ी बात है Rhea Chakraborty के ऊपर कि Rhea Chakraborty है बेगुनाह। बहुत सारे लोग इस पे ज़रूर कमेंट करेंगे कि मैंने ऐसा वीडियो क्यों बनाया है, क्या तुम ऐसे हो, क्या तुम वैसे हो, बहुत कुछ कहेंगे, लेकिन बात यही है, फैक्ट है ये, और मैं इस वीडियो में आपको साबित करके दिखाऊंगा। इसलिए ये वीडियो पूरा देखना ताकि आपको पूरी बात समझ में आए कि ये बात मैंने क्यों कही। तो इसके लिए अगर आप मेरे चैनल पर नए हो तो SUBSCRIBE जरूर कर देना, बेल की घंटी जरूर बजा देना ताकि आपको इस तरह का न्यूज़ सबसे पहले हमारे चैनल पर मिलती रहे। दोस्तों rhea है बेगुनाह, क्योंकि हमने देखा कि Rhea Chakraborty के ऊपर मतलब ऐसा कोई एजेंसी नहीं था जो उनके ऊपर कह सकते हैं कि जांच नहीं किया हो, चाहे वो मतलब कह सकते हैं स्टेट पुलिस हो, चाहे वो सीबीआई हो, चाहे वो एनसीबी हो, सब कुछ, चाहे वो एसआईटी हो, सब कुछ आजमा करके देख लिया, लेकिन मिला कुछ भी नहीं। पोस्टमार्टम रिपोर्ट को डबल डबल चेक किया गया, एम्स के डॉक्टरों ने चेक किया, पहले जो डॉक्टर चेक किया उसके बाद एम्स के डॉक्टर ने दूसरा रिपोर्ट बनाई, उसमें भी कुछ भी नहीं निकला। और मैं बता दूं आपको कि अभी सीबीआई जो जांच कर रही है उसे भी अभी तक आत्महत्या ही माना जा रहा है, यानी मर्डर का कोई सुराग ही नहीं मिला, कोई सबूत ही नहीं मिला। इस वजह से भी उनके वकील, अब Rhea Chakraborty के जो वकील है सतीश मानशिंदे, उन्होंने साफ-साफ मीडिया के ऊपर आरोप लगाया है कि ये जो केस था, ये जो sushant singh Rajput का जो आत्महत्या वाला केस था, उसको इतनी ज़्यादा हवा दे दी गई मीडिया की वजह से, कुछ सोशल नेटवर्क की वजह से, कुछ लोगों की वजह से, जिस वजह से Rhea Chakraborty को अरेस्ट करना पड़ा, जिस वजह से ये माहौल को शांत करने के लिए इस तरह का करना पड़ा। तो दोस्तों अभी का, अभी का जो मतलब कह सकते हैं कि जो हवा है, अभी साफ-साफ कहा गया है, न, मतलब Rhea Chakraborty ने साफ-साफ सबके ऊपर आरोप ये लगाया है कि उनके जो मतलब कह सकते हैं कि गुडविल जो है मार्केट में, उनको ख़राब करने के लिए ये सब सारे वीडियो बनाए जा रहे हैं, ये सब सारे मतलब न्यूज़ चैनलों पे दिखाया जा रहा है, लेकिन अभी तक न्यायालय, न्यायालय में यानी अदालत में कुछ भी साबित नहीं हो पाया है, जिस वजह से उनको मतलब उनके ऊपर ये आरोप लग सके। साफ-साफ अभी जमानत मिल चुका है Rhea Chakraborty को, वो अभी बाहर में ही है। और दोस्तों मैं बता दूं आपको, अभी वो लगातार प्रत्येक दिन जो है सेंटा क्रूज पुलिस स्टेशन में जाकर के वो अपना हाजिरी भी देती है अभी। तो दोस्तों अब बात आती है कि Rhea Chakraborty जी जो इतने सब कुछ जांच एजेंसियां जांच करने के बावजूद अभी तक नहीं पकड़ पाई है, यानी कि कुछ सबूत था ही नहीं जिसे लेकर के इतनी ज़्यादा हवा उड़ा दिया गया है sushant के, मतलब कह सकते हैं चाहने वाले तो बहुत सारे लोग हैं sushant के, सब चाहने वाले हैं, मैं भी चाहने वाला हूं, लेकिन उसके मतलब कह सकते हैं कि मतलब जोश में होश गंवा देना, ठीक ऐसा ही हुआ है इस केस में। इस केस में कुछ लोगों ने मतलब ऐसा लगा कि Rhea Chakraborty ही खूनी है, वही कातिल है, वही सब कुछ है, लेकिन ऐसा कुछ भी नहीं आया, ना ही पैसे का कोई घपला नज़र आया, ना ही उनके साथ कोई। और मैं सबसे बड़ी बात ये बता दूं आपको कि जो गवाह, एक गवाह थे जिन्होंने तेरह तारीख को कहा था कि sushant singh के साथ देखा गया था Rhea Chakraborty को, अब वो गवाह के ऊपर सीबीआई ने साफ-साफ उसको डांट फटकार लगाई है कि तुम गलत गवाही नहीं दो, क्योंकि ऐसा था ही नहीं, Rhea Chakraborty और sushant singh Rajput उस समय एक साथ थे ही नहीं। तो ये भी मतलब कह सकते हैं कि एक हवा सी चली थी जिसमें बहुत सारे घर को तबाह कर दिया गया, जैसे Rhea Chakraborty का घर को पूरी तरह से बर्बाद कर दिया गया था। तो दोस्तों यही मतलब आपको अगर ये फैक्ट नहीं लगता है तो मुझे कमेंट बॉक्स में ज़रूर कमेंट करना और बताना कि आपको क्यों लगता है कि Rhea Chakraborty इस सब के पीछे हैं। और मैंने इस वीडियो को बनाया है क्योंकि मुझे लगा ऐसा कि अभी तक जो साबित नहीं हो पाया, इतने बड़ी-बड़ी एजेंसियां मिलकर के जो साबित नहीं कर पाई, ज़रूर कोई बात है, इस वजह से कुछ भी साबित नहीं हो पाया। तो देखते हैं अब क्या होता है, जो भी होगा पूरी जानकारी आपको मेरे वीडियो के माध्यम से मिलते रहेगी। इसके लिए करना होगा आपको मेरे चैनल को सब्सक्राइब, बेल की घंटी जो बजाना पड़ेगा, और आपका कोई भी राय हो, कोई भी विचार हो तो मुझे कमेंट बॉक्स में जरूर कमेंट करके लिखना, मैं उसका रिप्लाई तुरंत दूंगा। तो तब तक के लिए आप खुश रहिए, सुरक्षित रहिए। जय हिंद।